पिछले दो दिन से हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं तीन दिन से बच्चा भूंखा, प्यासा, बैठा है पिछले दो दिन से हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं आज तीसरा दिन है, मैं आज बहुत टायड हो गया था, भी आया ज़स्ट छह बज़े आया था और तीन दिन से लगातार हो रहा है, दो दिन हो चुके हैं, अज दीसरा दिन है, और अभी तक सरकार की तरफ से कुछ भी, आयोग की तरफ से कोई भी बात मानने के लिए रेडी नहीं किया गया है, और अभी कल वो आये थे सामने सिर्फ ये ट्राई किये हैं, कि ये लोग करेंगे, ये भी थोड़ा explain करता हूँ, देखो, बेसिक अभी तक जो UPSC के पेपर होते थे, वो होते थे एक सिप्ट में, एक सिप्ट में मतलब एक दिन में, एक टाइम पे पहले वो लोग GS First पेपर ले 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 लेते थे, जैसे UPSC करती है, लेकिन अब ये लोग इसको में ले लोगे, तो इतना कोई पेपर लिख होने वाला चांस बनेगा ही नहीं, क्योंकि एक रीजन और इसमें ये भी बनता है, suppose एट पहले दिन एक पेपर हुआ, दूसरे दिन एक पेपर हुआ, और दोनों में 20-20 कुश्चन की गलती आ जाती ही, जो कि I.O. की तरफ से हमे करते वैकेंसी चली जाती ही, तीन साल, जो की स्टुडेंट की लिए बहुत ही दुख की बात होती है, क्योंकि इससे होता क्या है, पेपर कांटीन नहीं हो पाते है, ना वैकेंसी टाइम पे क्लियर हो पाती है, और इनका यही दिमाग में है ही कि ऐसे कर देंगे, तो पहले दूसरे दिन वाले पेपर में 10 गलती, दूसरे दिन वाले पेपर में 10 गलती, उसके बाद इस्टुडेंट प्रोटेस्ट करता रहा है, धरना देता रहा है, कोर्ट जाता रहा है, हम लोग वैकेंसी क्लियर ही नहीं कराएंगे, और अगर एक ही दिन में रहेगी तो गलती है कम रहेगी जिससे high court में चाने के chances बहुत कम हो जाते हैं जिससे कि vacancy जल्दी clear हो जाती है पहला reason तो यही हो गया कि दो दिन की जगह पे paper जब अभी तक एक दिन में हुआ है तो अब दो दिन क्यों करवा रहे हो क्या तुमको अपने लोगों को भरती कराने में problem आ रही है इसलिए दो दिन करा के अपने लोगों को भरती करा दो जब बात आती है कि हम बोल रहे हैं कि दो shift की जगह पे एक shift में exam लिया जाए तो आयोग क्या बोल रहा है कि हमारे पास proper center ही नहीं है कह रहे हैं कि हमारे पास center ही नहीं है हमारे district है 75 अभी 76 बनने की बात हो रही है 75 district है और उसमें केवल ये लोग 41 district से 41 district में लोग center बनाये हैं कि 44 district में हम लोग paper लेंगे 34 को ऐसे ही छोड़ दिये हैं 34 district में center बना दो न तो already सारे बच्चों का problem solve हो जाए एक दिन में paper हो जाए लेकिन नहीं आप लोगों तो आप लोगों को excuse चाहिए कि हम लोग को अपनी भरती करवानी रहेगी तो हम लोग बच्चों को यही lollipop पकड़ा देते हैं और अभी तक बराबर पुरा चला रहा है UPSC इत्ता बड़ा exam है इत्ते लोग appear होते हैं वो पुरा करा लेता है एक दिन में कोई दिक्कत नहीं होती उसको लेकिन UPSC को अभी हाल भिलालें दिक्कत होने लगी अभी तक इसको भी कोई दिक्कत नहीं होती थी लेकिन आप paper leak comment दे दिए क्योंकि स्टूडेंट हला बोल कर देता है कि पेपर लीग हुआ तब सुच रहें कि बच्चा पेपर लीग का अब दे देता है इससे अच्छा अपने लोग की भरती अंदर एस करो पेपर लीग का उपसने न रखो थोड़ा रेट बढ़ा दो और इस वजह से सोच है कि नॉर्मलाइजेशन का ना जूटा नाम दे करके अपने बच्चों के अंदर से ज्वाइनिंग करवा लिया करेंगे और जो कैफेबल बच्चर है कि जिसका ज्यादा नंबर आएगा उसे बोल देंगे भाई तेरे नंबर नॉर्मलाइजेशन के थुरू कट गए वाय ह आपको दूसरा रिजन यह प्रोटेस्ट करने का कि इन्होंने बोला है कि अब हम नॉर्मलाइजेशन करेंगे यार सर्म की बात है नॉर्मलाइजेशन वंडे एक्जाम में होता है जिनमें मैथ आ रही है रिजिनिंग आ रही है वो क्योंकि मैथ में कभी-कभी बहुत टफ पैपर बना देते हैं और कभी-कभी बहुत इजी पैपर बना देते हैं तो नॉर्मलाइजेशन च्रूКАं करते क्या है कि जिनका पिपर टफ रहता है उनके नंबर थोड़य से बढ़ा देते है और जिनका पेपर थोड़ा सा एजी रहता है जिस صित की मैक्शत बच्चों की जिसमें 67 बच्चों की 1 rank आई थी और जब पूचा गया था UCC से तो UCC ने बताया था कि अरे normalization में हुआ है लेकिन जब हम लोगों ने प्रोटेस्ट किया लोगों ने हमने वीडियो बना के डाली उसके बाद प्रोटेस्ट हुआ उसके बाद रिग्जाम हुआ तो 67 बच्चो भी नहीं 1 rank ला पाए मतलब normalization का नाम देके वो लोग अपने बच्चों की joining करा देते हैं ऐसा ही अगर आयोग में normalization हो जाता है तो लोग वहां के जो हैं वो 50 लाख 40 लाख दे करके अपने बच्चों का अपने आसपास के लोगों का जो उनको पैसा देंगे उनको वो normalization का जूटा नाम दे करके आयोग में भरती करा देंगे जिससे की एक उस बच्चे का हाक जाएगा जो actual में मेहनत करता है क्योंकि normalization में हम ये तो ताई कर सकते हैं कि math का paper tough था इस shift वाला और इस shift वाला ही जी था लेकिन आप लोग ये बताओ हम math के paper में तो बता सकते हैं कि ये shift का paper tough था क्योंकि इस shift में ज्यादा question इस chapter से आ गये थे जैसे कि suppose that time से आ गये time distance से आ गये या किसी और chapter से आ गये तो हम math में तो बता सकते हैं कि इस shift का paper tough था क्योंकि इस में जो question थे वो उस syllabus से आये थे जो की बहुत tough होता है और एक time पे बहुत easy paper बना दिया math के जैसे 10 questions ब easily जिस बच्चों का paper बहुत tough था उनको number थोड़ा ज्यादा देंगे और जिनका paper बहुत easy था उनको थोड़ा number कम कर देंगे क्योंकि उनने बहुत अच्छे से question solve कर ली होगे तो यह तो normalization ठीक बैठता है math में reasoning में लेकिन आप लोग यह बताओ history का बच्चा यह पढ़ रहा इसमें भाई तुम कहां से judge कर दोगे कि यह वाली लडाई का dating 1770 को क्यों ब्योकूब बना रहे है हम math में judge कर सकते हैं बच्चों का paper tough है easy है लेकिन अगर history है अगर मैं बोल दूँ कि मुझसे कुछी ने बोल दिया कि भाईया article 72 में क्या है मैं बोल दूँ कि president को जो गो करता है तो president को हम relief देते हैं या उसको उसको डंड नहीं दे सकते हैं और किसी बच्चे से पूछ लिया जाए कि 100 में article में क्या है वह बता रहा है कि लोकसा भाद्याच जब voting करता है भाई article याद करने में क्या problem है वही 78 में सब्द याद करने होई 100 में इसमें तो normalization इसमें कोई formula नहीं लग रहा कोई calculation नहीं लग रहा इसमें सिर्फ याद करने की skill लग रही है तो आप कैसे कह दिए कि इसमें normalization होगा और normalization का नाम लेकर के ये लोग अपने जो इनको 40,50 लाग पहुंचाएंगे आयोग में उनको भरती करा देंगे और लोगों से पता जिसका नंबर बह पेपर में चलता है बट यार अगर हिष्टी पढ़ रहा है जियोग्राफी पढ़ रहा है उसे एक से latitude पूछा जा रहा है कि latitude कितनी है हमारे अर्थ पे और एक से पूछा रहा है longitude कितनी तो भाई इसमें क्या difference बन रहा है कोई formula लागा के नहीं निकालना है बस एक नियाद अभी तक no normalization था UPPSC में अभी तक एक दिन में एक्जाम होता था तो अब क्यों दूसरा रीजन यह है और आरो का पेपर जो जो स्टूडेंट दे रहे हैं वो लोग भी प्रोटेस्ट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उसमें पहली बात तो पेपर लिग करा दिया तुम लोगों मैं बताता देखो अभी तक जो पेपर लीग हो जाता था थोड़ा बहुत खबर आ जाती थी अब पेपर लीग की खबर नहीं आएगी रीजन आप लोग खुसमत हो जाओ रीजन यह रहेगा क्योंकि जो पेपर लीग होने की खबर आ जाती थी अब वो लोग डिरेक्ट आते रहें 50-50 लाग में, पेपर लीख होने का नाम भी ना है, अरे सर्म करो आयोग यार इतनी महिनत कर रहा है स्टूडेंट ना, हम लोग मर रहे हैं पढ़ पढ़ के आप लोग तो क्या ही चल रहा है, और ये इसी लिए बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, दूसरा रीजन ये है, तीसरा रीजन ये है कि एक साल हो गए हैं, आयोग ने कोई भरती नहीं कलियर की, भरती छोड़ो, 11 फरवरी को पहला पेपर आरो का हुआ था, 11 फरवरी के बाद से पेपर लीख हुआ है 11 फरवरी को, उसके बाद इन लोगों ने आरो का पेपर की डेट बढ़ा बढ कभी अक्टूबर, कभी November, कभी December, नहीं ले पाएं, एक साल हो गया है, उसके बाद आती है हमारा PCS की बात, PCS का पेपर पहले बोले पहले बोले 16 या 17 मार्च को होगा, पहले बोले October में होगा, फिर बोले November में होगा, फिर बोले December में होगा, बाई मजाक चल रहा, एक साल हो बटेंगे वाय होगी जी ठीक है हम खुल से हैं आपकी पॉल से हम आपको प्रधान मंत्री बनाना चाहते हैं लेकिन यार इस्टुडेंट भविस है बेचारा मर रहा है तीन दिन से हम लोग गया है मैं कल मेरा पैर इतना दर्द कर रहा है न आज मैं सही से खड़ा नहीं हो पा पता है यह चलेगा उसके बाद अब दिक्कत यहां पर आती है न एक लड़के ने कमेंट किया कि भाई पढ़ ले मैं वहां पर लाइब आया था मेरे भाई तेरे जैसे को न मैं वैसे निगेटिव लोगों को बहुत अच्छे से ट्रीट करता हूं लेकिन जो ऐसा कमेंट कर हैगा और जब वो तुहारा काम पैसे लेके करेगा तब तुम लोग बोलोगे कि सिस्टम में भरष्टाचार फैल गया है और आज जब हम लोग हाथ की लड़ाई के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि बच्चों को न्याय मिले इलिजबल बच्चे जाएं जो कैपेबल हैं जिनके अंदर कैपेसिटी है वो जाएं और उसके लिए हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो तुम जैसे लोग आके कमेंट कर रहे हैं पढ़ ले वाई क्या मैं बोलू यार तुम लोग के लिए करो तो अच्छा नहीं बुरा है और ना करो तो और बुरा यह पूरा मैटर है कि नर्मलाई जैसा अगर हुआ तो यह लोग अंदर से अपने बच्चों की भरती करवा देंगे और पेपर लीक का नाम ही नहीं आएगा और धांद्री यह बहुत तकड़े से चलेंगी दूसरा रीजन यह है कि एक साल आयोग को हो चुके हैं और कोई पेपर नहीं लिया मंदिर का तयारी सही चला है कि नहीं यह चलता है और तीन दिन से बच्चा भूंखा प्यासा बैठा है वहीं पे लड़कियां हैं लड़के हैं चल गया रहा यार ऐसे अखंड भारत छोड़ो कि जैसा भारत अजादी से पहले था वैसा भी नहीं बनने वाला उससे विवेक आप लोग तो इसलिए एक्ट ला रहे हो कि हम लोग घूस खोरी की थुरू अपने लोगों को ज्वाइन करा सके और इसलिए बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं तीन दिन से बराबर हो चुका है दो दिन हो गया तीसरा आज हुआ है कल मैं गया था सोचा था कि बच्चों को कुछ खिलाओंगा जो भी एफ पानी समूसे कल तो नहीं कर पाया आज जाओंगा फिर अभी मेडिया मेडिय आ रही है ना गवर्मन्ट की तरफ से कोई आ रहा हैं ना कोई नेता दिखाई दे रहा है जो दावे करते हैं विकास के सब हम लोग नॉर्मल से छोटे-छोटे यूटूबर हैं जो वीडियो बनाते हैं वही कर रहे हैं मतलब क्या चला है इतना बच्चा 10,000 से उपर बच्चा भीड़े बैठा है पता नहीं कि यूपी सबसे बड़ा स्टेट है मारा 20-25 करोन पॉपुलेशन होने वाला है और इसमें इतना बड़ा मुद्दा है कि अगर यूपी यूपी का ही प्रसाशन बेउस्ता खराब हो गया तो और क्या ही चलेगा और यहीं कहीं कोई नहीं सुनना है कोई बड़ा नूच चैनल नहीं आया है कि एक बार आके वो लोग सुनें बातों को लोगों की बातों को आगे तक पहुँचाएं तो यह है पूरा मैटर और आज जाते हैं देखते हैं क्या होता है तो आसा करता हूँ वीडियो आपको ठीक जैसा भी हो वीडियो सेयर करना, स्टोरी में लगाना क्यादा वीडियो जाता नहीं रीचिंद में वीडियो में चली मिलते हैं अगले वीडियों तो तक ले जाएं जाए भारत लगे रहेंगे